Hello guys, welcome to Mittal Law Lectures. जैसे कि हमारा सब्जेक्ट चल रहा था हिंदू लॉ, जिसमें हमारा एक्ट चल रहा था हिंदू adoption and maintenance act 1956। आज हम इस एक्ट का लास्ट टॉपिक करेंगे, जिस टॉपिक में बताया गया है कि maintenance की क्या-क्या प्रोविजंस दी गई हैं हिंदू adoption and maintenance act के अंदर। कौन-कौन से ऐसे पर्सन्स हैं जो maintenance के लिए क्लेम कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो पेरेंट्स maintenance के लिए क्लेम कर सकते हैं अपने बच्चों से, उसके बारे में। ये बात section20 सबसेक्शन 1 में बताई गई है। हर बच्चे की ड्यूटी बनती है अपने पेरेंट्स को, जो agedparents हैं, infirmparents हैं, उन, उनको maintenance वगैरह प्रोवाइड करने की। इन अदर वर्ड्स, जो एज्ड या infirmparents होती है उनके पास ये राइट होता है कि वो maintenance क्लेम कर सकते हैं अपने बच्चों से। और ये एक मैरिड डॉटर की भी लाइबिलिटी मानी जाती है अपने एज्ड और infirmparents को maintenance वगैरह प्रोवाइड करने की। जो maintenance होती है पेरेंट्स जिसके लिए क्लेम कर सकते हैं वो पर्सनल लाइबिलिटी मानी जाती है बच्चों के लिए। इस बात पे ये मैं इस बात में ये मैटर नहीं करता है maintenance के टाइम पे कि किस बच्चे को प्रॉपर्टी में से हिस्सा मिला था या नहीं मिला था। The right of maintenance of aged and infirm parents continues to their life time. जो पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स अगर maintenance के लिए क्लेम कर सकते हैं जब तक वो जिंदा हैं तब तक। A childless step mother is also entitled to maintenance from his from her step children. तो जो एक सौतेली माँ होती है वो अपने सौतेले बच्चे से भी maintenance क्लेम कर सकती है अगर उसका कोई अपना बच्चा नहीं है तो। Here it is important that the right to maintenance of aged and infirm parents exist only till they are unable to maintain themselves from their earnings or any other property. तो ये बात यहाँ पे बताई गई है, जो maintenance वगैरह एज्ड और infirmparents आप क्लेम कर सकते हैं वो तभी कर सकते हैं अगर उनके पास कोई भी अर्निंग नहीं है खुद को मेंटेन करने के लिए, ना उनके पास कोई प्रॉपर्टी है ऐसी जिससे उनको रेंट वगैरह आकर उनका खर्चा वगैरह सारा निकल सके। Those parents who have been retired or unable to maintain himself or herself out of his or her own earning or property come under the definition of aged. जो पेरेंट्स रिटायर हो चुके हैं अपनी जॉब वगैरह से और खुद को मेंटेन वगैरह नहीं कर सकते या उनका कोई सोर्स ऑफ अर्निंग वगैरह, कोई प्रॉपर्टी वगैरह उनके नाम पे नहीं है, तो वो पर्सन जो होंगे वो एज्ड पर्सन की कैटेगरी में आएँगे। Those parents who are unable to maintain themselves comes under the definition of infirm. जो पेरेंट्स खुद को मेंटेन नहीं कर सकते, जैसे उनके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम वगैरह नहीं है, तो वो वो वाले पेरेंट्स infirmparents के डेफिनेशन के अंडर आएँगे। Maintenance of minorchildren and unmarrieddaughter के बारे में जो प्रोविजन दे रखी है हिंदू adoption and maintenance act के section20 में बताया गया है। एनी लेजिटिमेट चाइल्ड हो चाहे कोई इलेजिटिमेट चाइल्ड हो चाहे, जब तक वो माइनर है तब तक वो अपने पेरेंट्स से maintenance क्लेम करवा सकता है।
जो unmarried daughter है वो maintenance क्लेम करवा सकती है। But this this right to unmarried daughter exist only, but ये जो unmarried daughter का ये जो maintenance क्लेम करने का राइट है ये ओनली तभी एग्जिस्टेंस में रहेगा अगर वो खुद अपने आप को मेंटेन करने के लिए कोई अर्निंग वगैरह नहीं कर रही या उसके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है जिससे उसको अर्निंग वगैरह आ रही हो किसी भी तरीके की। The daughter even becoming adult is entitled to maintenance. तो जो डॉटर अडल्ट हो जाती है, अडल्ट होने के बाद भी वो अपने पेरेंट्स से maintenance क्लेम करवा सकती है। बट ये कुछ इसकी कंडीशंस है। सबसे पहली कंडीशन है कि उसकी मैरिज ना हुई हो, there is no resource with her for livelihood, ना उसके पास कोई भी सोर्स ऑफ इनकम है जीने का, कि मतलब उसका जो भी खर्चा वगैरह होगा, जैसे हम नॉर्मली लैंग्वेज में बोलते हैं रोटी कपड़ा मकान वगैरह, उसके पास कोई भी खर्च वगैरह कोई भी पैसे वगैरह नहीं है ये सब अरेंज करने के लिए। इस केस में जो अडल्ट डॉटर होगी वो maintenance क्लेम कर सकती है पेरेंट्स से। The Supreme Court held that the father to maintain his such unmarried daughter who used to live with her mother and the mother has sufficient source of earning. तो सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन दिया था कि जो फादर है, फादर को maintenance प्रोवाइड करनी पड़ेगी unmarried daughter के लिए, जो कि जो unmarried daughter है वो मदर के साथ रहती है, चाहे मदर के पास सफिशिएंट सोर्स है इनकम का, सफिशिएंट सोर्स ऑफ अर्निंग है, फिर भी this was for the expenses of education and marriage. तो जो बच्ची होगी, unmarried daughter होगी जो, उसकी मैरिज के पर्पस के लिए और एजुकेशन के पर्पस के लिए फादर को maintenance क्लेम करवानी, फादर से maintenance क्लेम की जा सकती है। अब हम बात करेंगे maintenance of widow daughter in law. जो widowdaughterinlaw है, जिसे हम बहू बोल देते हैं, कि हस्बैंड जो है उसका जो पिता होगा वो हस्बैंड की वाइफ को maintenance प्रोवाइड उसको करनी पड़ेगी, उसकी ड्यूटी मानी जाएगी। section19 सबसेक्शन 1 में ये बात बताई गई है, any Hindu wife who may be married before और after the commencement, after the enforcement of the act, कि कोई भी हिंदू वाइफ है जो इस एक्ट के इन्फोर्समेंट होने से पहले उसकी चाहे मैरिज हुई थी, चाहे इस एक्ट के इन्फोर्समेंट में आने के बाद उसकी मैरिज हुई है, after the death of her husband is entitled to maintenance from her father in law. जब उसके हस्बैंड की डेथ हो जाएगी, डेथ होने के बाद उसके पास राइट आ जाएगा, वो maintenance क्लेम कर सकती है अपने फादर इन लॉ से, कि मतलब उसके हस्बैंड के फादर से। A widow daughter in law is entitled to maintenance whether governed by Mitakshara school और दयाभागा स्कूल। चाहे मिताक्षरा स्कूल के अंडर फॉल कर रही हो कैटेगरी, चाहे दयाभागा स्कूल के अंदर फॉल कर रही हो कैटेगरी जो उस लेडी की, हिंदू वाइफ की, दोनों में ये बात बताई गई है कि जो maintenance है widowdaughterinlaw को मिल सकती है फादर इन लॉ के साइड से। Madras High Court said that widow daughter in law is entitled to maintenance from the property of the joint family which is with the father in law. तो इसमें ये बताया गया है कि मद्रास हाई कोर्ट ने इस केस में डिसीजन दिया था कि जो widowdaughterinlaw है वो maintenance क्लेम कर सकती है फादर इन लॉ से अपने, तब तक जब तक जॉइंट फैमिली में जितना उसका हिस्सा वगैरह उसके हस्बैंड का बनता है तब तक।
It has been considered to the to be the duty of the father in law to maintain widow daughter in law who is incapable of to maintain herself. तो ये ड्यूटी मानी जाती है फादर इन लॉ की कि वो maintenance वगैरह प्रोवाइड करे अपनी डॉटर इन लॉ को जब तक उसके, उसकी डॉटर इन लॉ के पास कोई भी सोर्स वगैरह नहीं होता इनकम का तब तक। But section19 subsection 1 provision says that widow daughter in law has the right to maintenance from the father in law only. तो section19 सबसेक्शन 1 में कुछ प्रोविजन दी गई हैं कि जो widow daughter in law होगी वो तभी maintenance क्लेम कर सकती है फादर इन लॉ से जब वो कंडीशन सारी ये वाली पूरी करेगी। The widow daughter in law is unable to maintain herself from her earnings of property. कि जो widow daughter in law है ना वो जॉब वगैरह कर रही है, ना उसको कहीं से रेंटल इनकम वगैरह आ रही है, ना उसके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है, तो इस केस में वो maintenance के लिए क्लेम कर सकती हैं। She is not receiving maintenance from either of the following. तो जो daughter, widow daughter in law है वो इन लोगों में से किसी से भी maintenance वगैरह क्लेम ना कर रही हो, ना उसको maintenance की अमाउंट रिसीव हो रही हो। सबसे पहले तो उसके फादर से, जो मतलब widow daughter in law उसका जो रियल फादर है उससे उसको कोई maintenance वगैरह ना रिसीव हो रही हो, या उसके हस्बैंड से कि पहली बात तो जो अगर तो उसका हस्बैंड चला ही जाएगा तो वहाँ से तो रिसीव ही नहीं हो सकती अमाउंट, या मदर से कोई अमाउंट वगैरह ना maintenance की मिल रही हो, या उसके बच्चे से, मतलब चाहे वो लड़का है या लड़की है, उसके बच्चों से उसको किसी भी तरीके की maintenance वगैरह रिसीव ना हो रही हो। तो जो लास्ट ऑप्शन होती है वो फादर इन लॉ से maintenance क्लेम कर सकती है उस हद तक जिस हद तक जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी में उसके हस्बैंड का हिस्सा होना था। The Rajasthan High Court held that widow daughter-in-law can claim for maintenance from the property of her father, brother or her heirs only when she is not receiving maintenance from the family of her deceased husband. तो यहाँ पे ये बात बताई गई है कि जो widow daughter in law होगी वो पहले अपने जो उसका हस्बैंड है उसके हस्बैंड के डिसीज जो उसका डिसीज्ड हस्बैंड है उसकी जो हस्बैंड की फैमिली होगी पहले तो वो वहाँ से maintenance वगैरह क्लेम करना चाहेगी। अगर वहाँ से कोई भी उसको maintenance वगैरह नहीं प्रोवाइड कर रहा होगा तो जो widow daughter in law होगी वो अपने फादर से, अपने ब्रदर से या उसके लीगल एयर जो भी हैं उनसे maintenance वगैरह ले सकती है, क्लेम कर सकती है। This right of widow daughter in law terminates under the following situations. तो ये जो राइट है maintenance वगैरह क्लेम करने का widow daughter in law का, ये कब टर्मिनेट हो जाएगा? जब तो वो न्यू मैरिज करवा लेगी तब ये राइट टर्मिनेट हो जाएगा, या जब वो अपना रिलीजन चेंज करवा लेगी, किसी और रिलीजन में कन्वर्ट हो जाएगी, तब ये वाला राइट खत्म हो जाएगा maintenance क्लेम करने का। अब हम बात करेंगे maintenance ऑफ dependents की, dependents की maintenance कैसी कैसी लगती है और कौन कौन से dependents के अंदर काउंट किए जाते हैं लोग। ये बात section22 सबसेक्शन 1 में बताई गई है हिंदू adoption and maintenance act 1956 के। Entitles the dependents of deceased to claim to claim the maintenance for the property of the deceased. तो जो डिसीज्ड पर्सन है उसके जो भी dependents थे, कोई छोटा भाई हो गया, बहन हो गई, या agedparents हो गए, या वाइफ हो गई, ये सब जो लोग हैं वो maintenance वगैरह कैसे क्लेम करेंगे।
This liability is over those persons who are receiver of the property of deceased in, in inheritance. तो जिन लोगों को इनहेरिटेंस में वो प्रॉपर्टी जानी है डिसीज्ड पर्सन की, ये उनकी लाइबिलिटी बनती है कि वो बाकी डिपेंडेंट लोग हैं जो उनको maintenance वगैरह प्रोवाइड करे। Section 21 maintain following person as dependents of the deceased. तो जो section21 है हिंदू adoption and maintenance act का, इसमें बताया गया कि कौन-कौन से ऐसे पर्सन हैं जो dependents काउंट किए जाएँगे डिसीज्ड के लिए। जो डिसीज्ड पर्सन का फादर थे वो डिपेंडेंट माने जाएँगे, मदर डिपेंडेंट मानी जाएगी, विडो जो वाइफ हुई है उसकी वो डिपेंडेंट मानी जाएगी, माइनर है जो लेजिटिमेट है चाहे, चाहे इलेजिटिमेट सन है वो माना जाएगा डिपेंडेंट, माइनर लेजिटिमेट है या इलेजिटिमेट डॉटर है वो भी मानी जाएगी maintenance वगैरह क्लेम करने के लिए डिपेंडेंट, widow daughter जो है वो मानी जाएगी, विडर, widowdaughterinlaw जो है वो maintenance क्लेम करने के लिए डिपेंडेंट बन सकती है इसमें, widow grand daughter in law जो है वो भी क्लेम कर सकते हैं maintenance इसमें as a dependent, minor grandson या minor grandson son, unmarried grand daughter, unmarried grand daughter's daughter, तो ये सब जो लोग हैं ये डिपेंडेंट काउंट किए जाएँगे maintenance क्लेम वगैरह करवाने के लिए। While determining the amount of maintenance, following points have to be considered. तो जब कोर्ट maintenance के अमाउंट वगैरह डिसाइड कर रही होगी, फिक्स कर रही होगी, तो कोर्ट इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए maintenance के अमाउंट फिक्स करेगी। Property left after the payment of debts of the deceased. तो जो डिसीज्ड पर्सन है, जिसके मतलब एक जो पर्सन एक्सपायर हुआ है, उसके कोई भी ये मतलब कर्ज वगैरह था, कोई भी डेट्स वगैरह उधार लिया हुआ था कहीं से भी, तो वो सारे के सारे पहले वो उधार चुकाया जाएगा, उसके अमाउंट मार्केट में जितनी भी देनी है उसकी दी जाएगी। उसके बाद भी जो पैसे बचते हैं उसके हिसाब से maintenance वगैरह को फिक्स की जाएगी। Facility provided for the dependents under the will. तो जो विल वगैरह अगर कोई लिख कर गया है मरने से पहले, तो उसके हिसाब से फैसिलिटी वगैरह प्रोवाइड की जाएगी एज पर द परसेंटेज या जैसे भी उसने क्राइटेरिया बताया है विल लिखने वाले ने, विल करवाने वाले ने। डिग्रीज ऑफ रिलेशन कि कौन कौन से रिलेशंस वगैरह मतलब विद इन डिग्रीज पड़ते हैं, उनको मतलब ध्यान में रखना पड़ेगा। रीजनेबल रिक्वायरमेंट्स ऑफ dependents, जो dependents की रीजनेबल रिक्वायरमेंट्स है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई माइनर है, माइनर को मतलब घर खर्च वगैरह के लिए जैसे चाहिए होते हैं पैसे, कि स्टडी वगैरह के लिए हो गया, ट्यूशन वगैरह हो गया, या कोई भी किसी भी तरीके के जो रिक्वायर्ड होती है, रीजनेबल होती है जो। Prior relations between the dependent and deceased, तो ये भी देखा जाएगा कि जो डिसीज्ड पर्सन है उसके उस डिपेंडेंट के साथ क्या रिलेशन थे। Property and earnings of the dependent, जो डिपेंडेंट की प्रॉपर्टी और अर्निंग वगैरह होगी उसको भी ध्यान में रखा जाएगा। Number of dependents, number of dependent देखे जाएँगे कि कितने डिपेंडेंट और कितने को खर्चा देना पड़ेगा। ये सब बातें कोर्ट कंसीडर करेगी अमाउंट ऑफ maintenance फिक्स करने के टाइम पे। Okay guys, thank you so much.